हेलो गाइस, मैं सूरज राज अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में आपका स्वागत करता हूं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जो स्टूडेंट सीसीएस यूनिवर्सिटी से है, ठीक है, मेरठ से, उनके लिए मोस्ट important question है एग्जाम 2021 में आने वाले क्वेश्चन। आपके पास मॉडल पेपर, गैस पेपर जो भी है उसमें टिक लगा लो यदि क्वेश्चन मिल रहे हैं। जो जो क्वेश्चन मिल रहे हैं आप उन पर सारे टिक लगा लो। और बाकी आपको क्या करना है, आपके पास जो भी इंपॉर्टेंट लगता है कि मुझे यार की जो इंपॉर्टेंट है तो आप उससे तैयारी कर सकते हैं, उसके साथ साथ तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन आपको 85% लाख रहेंगे जो मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में। 18 से 19 क्वेश्चन आपको देने वाला हूँ और 18 से 19 क्वेश्चन को अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। एक दिन में आप 18 क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, तो ज़्यादा नहीं होता यार, छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं, शॉर्ट लगा के, शॉर्ट लॉन्ग दोनों लगा के मैं आपको दे रहा हूँ, ज़्यादा नहीं देता, लगभग 6 से 7 लॉन्ग देता हूँ और बाकी आपको सारे शॉर्ट देता हूँ, ठीक है, क्योंकि यार शॉर्ट तो ज़्यादा आते हैं ना, 10 क्वेश्चन शॉर्ट के आते हैं, तो वो सब कुछ देखना है। आप देखो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, आपका भाई बहन हाई स्कूल, इंटर, बीए या फिर Bsc कह सकते हैं, या फिर बीकॉम में है, तो 2021 में आने वाले क्वेश्चन मैंने उनको भी प्रोवाइड करा रखे हैं, आप जाके वीडियो देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। साथ ही साथ हमने अनदर हमारा चैनल है बीए को, BA paper hacker, high school inter paper hacker, BCom paper hacker, BSc paper hacker. तो जो भी स्टूडेंट अपने अपने अलग अलग सब्जेक्ट से रिलेटेड है, अपने अलग अलग क्लास से रिलेटेड है, वो अलग अलग क्लास से अपने रिलेटेड देख सकता है आसानी से, कोई फालतू चीज़ें नहीं देखनी पड़ेंगी। साथ ही साथ Paper Hacker यूट्यूब चैनल को आपको सब कुछ मिलता है। और बाकी जो अलग अलग सब्जेक्ट बाई सब्जेक्ट जो स्टूडेंट होते हैं, बीए Bsc अलग अलग, तो वो अलग आपको चैनल बना रखे हैं, आप वहां से भी जाके देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, कोई भी दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। यहाँ बात करते हैं नेरिस की बाह्य संरचना। पहले क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे कि नेरिस की बाह्य संरचना के बारे में। मैं आपसे वादा करता हूं कि यहां से आपको 2021 के एग्जाम में जो अभी हाल ही में अप्रैल में होने वाले हैं, इनमें आपको 85% देखने को मिलेगा। पेपर होते ही मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, साथ ही साथ उसका पीडीएफ सेंड मुझे जरूर कर देना ताकि मैं उसके ऊपर एक वीडियो प्रोवाइड करा दूं। नेरिस की बाह्य संरचना के बारे में देखेंगे, उसके स्वभाव किस प्रकार से है नेरिस, और साथ ही साथ वास स्थान वो कहाँ रहता है, मार्फोलॉजी को देखेंगे, उनके जनन रिप्रोडक्शन को देखेंगे, वो अपना नेरिस जनन कैसे करता है, ठीक है, वो कहाँ रहता है, उसके बाहर से वो कैसा दिखता है, उसका वास स्थान मार्फोलॉजी कहाँ है वो देखेंगे, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि नेरिस की रक्त परिवहन तंत्र, तो नेरिस का जो रक्त परिवहन तंत्र होता है जिसे हम सर्कुलेटरी सिस्टम कह सकते हैं ऑफ नेरिस, रक्त परिवहन किस प्रकार से होता है नेरिस के अंदर ये देखना है। और नेरिस जो जंतु होता है वो एनिलेडा संघ के अंतर्गत आता है, किसके द्वारा, एनिलेडा संघ के। तो एनिलेडा के लक्षण आपको बता देना है। तो आप जब पता होगा कि भाई नेरिस कहाँ रहता है, वो क्या करता है, कैसे स्थान पर रहता है, उसका रक्त परिवहन तंत्र कैसा होता है, वो जनन कैसे करता है, तो आप उसके एनिलेडा को, क्योंकि ये एनिलेडा का जंतु है नेरिस, तो आप बता दोगे कि भाई इसमें तो कुछ नहीं है, इसमें तो ये करता है, वो यहाँ रहता है, वो ये करता है, सब कुछ आप बता दोगे। क्या दिक्कत है? लक्षण का मतलब क्या होता है, वो देखने में स्वभाव, कैरेक्टर्स वगैरह क्या है उसके, खाना पीना भाई क्या है, वही लक्षण कहलाते हैं, तो वो सब आपको लिख देना है। जब आप एनिमल्स आप देख लेंगे कि नेरिस के बारे में जब पढ़ लेंगे तो आपको एनिलिडा संघ के लक्षण लिखते हुए टाइम नहीं लगेगा। Phylum is Annelida, most important, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इनको याद करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, झींगा मछली तो आप जानते ही होंगे, झींगा मछली को हम पॉलीमॉन कहते हैं, पॉलीमॉल, ठीक है। और ये झींगा मछली होती है, और झींगा मछली को पॉलीमॉल के साथ साथ एक नाम और दे रखा है जिसे हम कहते हैं मैक्रोवेनियम का उत्सर्जन तंत्र। तो झींगा मछली का आपको उत्सर्जन तंत्र ज्ञात करना है, मतलब कि जो उत्सर्जन तंत्र है उसके बारे में आपको क्या देना है, पूरी इसका वर्णन कर देना है। साथ ही साथ एक आता है जिसे हम कहते हैं, इसकी एक झींगा मछली की एक क्या होती है, ग्रीन ग्रंथि होती है, ग्रीन ग्लैंड इसे कहते हैं, या फिर एंटीनरी ग्लैंड भी कह सकते हैं। तो ग्रीन ग्लैंड या फिर एंटीनरी ग्लैंड एक ही नाम से जाना जाता है इन दोनों को, ठीक है। और इनको आप याद करेंगे ये कहाँ पाई जाती है, क्या कार्य होता है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है आपसे। साथ ही साथ पाचन तंत्र, मतलब कि झींगा मछली का पाचन तंत्र, झींगा मछली पाचन तंत्र, डाइजेशन सिस्टम किस प्रकार से होता है, ठीक है, वो देखेंगे। साथ ही साथ झींगा मछली की जो आंख होती है, आप जानते हैं जिसे हम कंपाउंड आई कहते हैं, वो कैसी होती है, उसमें क्या-क्या होता है, वो क्या देख सकती है, वो आपको देखेंगे। उसके बाद में जो झींगा मछली है वो सांस कैसे लेती है। एक बात बताओ, आप झींगा मछली के बारे में जानते हैं, आप पढ़ेंगे तो आप क्या पढ़ेंगे भाई, झींगा मछली खाती कैसे है, कैसे पाचन करती है, उसकी आंख कैसी होती है, यही तो पढ़ेंगे ना हमें सब कुछ। वो सांस कैसे लेती है, ये तो ये मछली है यार, हम बताओ, हम खुद एक मान लो मानव हैं, अब हम सांस कैसे लेते हैं, खाते कैसे हैं, कैसे पचाते हैं, हमारी आंखें का क्या कार्य है, ये तो हम जानते ही है ना। तो ऐसे एक झींगा मछली एक जंतु, उसके बारे में आपको सब कुछ याद करना है, और साथ ही साथ उनके उपांग और स्वभाव के बारे में याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यही पूछा जाता है, और जो झींगा मछली होती है वो आर्थ्रोपोडा संघ के अंतर्गत आती है। किसके द्वारा आती है? आर्थ्रोपोडा। तो जब झींगा मछली आर्थ्रोपोडा संघ के अंतर्गत आती है तो आर्थ्रोपोडा के आपको लक्षण याद कर लेना है। तो आर्थ्रोपोडा के आपको क्या कर लेना है, लक्षण देख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है कि जो फाइलम मोलस्का है, अब देखिए फाइलम मोलस्का के अंतर्गत क्या आता है, तो फाइलम मोलस्का के अंतर्गत आता है घोंघा, जिसे हम पाइला कहते हैं। तो पाइला, अब उसका लक्षण क्लासिफिकेशन देखिए, मैं आपको ध्यान दो, जो मोलस्का जो संघ है उसमें आता है हमारा पाइला, ठीक है। जब पाइला आया हमारे मोलस्का में अंतर्गत, घोंघा आया, तो घोंघा का स्वभाव कैसा, हैबिट कैसा है। अब घोंघा खाता है तो पचाता कैसे है, वही पाचन तंत्र के बारे में याद करना है। उत्सर्जन कैसे करता है, ठीक है, उत्सर्जन तंत्र के बारे में आपको देखना है। जनन कैसे करता है घोंघा, घोंघा है जो पाइला होता है वो जनन कैसे करता है। नर जनन अंग कैसा होता है इसका, यार आपने इसको तो एक्सप्लेन किया होगा लैब में, देखा होगा, चीड़ फाड़ की होगी इसके साथ में, क्योंकि ये कराते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
उसके बाद में जो पायला है वो पायला अपना सांस किस प्रकार से लेता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको देखने थे जो एग्जाम में बहुत ज्यादा बनते हैं, पायला से रिलेटेड बनते हैं, ठीक है। तो आपको यही तो देखना है, पायला खाए मतलब कहाँ रहता है, वो पाचन कैसे करता है, उत्सर्जन कैसे करता है, जनन कैसे करता है और सांस कैसे लेता है, श्वसन तंत्र के बारे में बस इतना पढ़ लेना है, कुछ ज्यादा नहीं पढ़ना इसमें। एक जंतु के बारे में आपको बताना है। उसके बाद में आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है समुद्रीय सितारा मछली जिसे कहते हैं, और सितारा मछली जो है उसका आपको हिमल तंत्र, हिमल तंत्र के बारे में देख लेना है। तो सितारा मछली का हिमल तंत्र कैसा होता है, स्वभाव, वो कैसी रहन सहन वाली है मछली, उसकी बाहर संरचना, बाहर से देखने को सितारा मछली कैसी दिखाई देती है, साथ ही साथ मार्फोलॉजी, उसका विकास वगैरह जो मार्फोलॉजी होती है, ठीक है। और मार्फोलॉजी को हम सिंपली कह सकते हैं, जैसे मैं बता दूं, उसका वास स्थान मतलब वो रहती कहाँ है। और जो सितारा मछली है, समुद्री सितारा मछली, वो इकानोडर्मेंटा फैमिली मतलब कि संघ के अंतर्गत आती है। तो फाइलम होता है इकानोडर्मेंटा के अंतर्गत आती है। तो आप कह देंगे कि ये समुद्र में रहती है, ये अपना भोजन इस प्रकार से करती है, ये देखने में ऐसे होते हैं जंतु, ज्यादातर ये ऐसे होते हैं, इनका खाने पीने का मैटर ये होता है, इनमें ये चीज पाई जाती है, यही सब कुछ लक्षण लिखना है आपको। जब आप पढ़ लोगे सितारा मछली के बारे में तो वो वैसे लिख दोगे आप। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बनता है, यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन में टिक लगाएंगे दोस्तों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से स-, मैं आपको बता रहा हूँ कि पिचासी परसेंट प्लस आपको यहाँ से मिलने वाला है, कोई रोक नहीं सकता आपको, ठीक है, पास होने से। अब उसके बाद में आता है हमारा देखिए एक लार्वा, नेरिस का एक लार्वा होता है। जब देखिए नेरिस जब बच्चा पैदा करेगा तो उसका एक लार्वा होगा जिसे हम ट्रोकोफोर लार्वा कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रोकोफोर लार्वा का, जो ट्रोकोफोर लार्वा के बारे में आपको याद कर लेना है। तो जो नेरिस का जो ट्रोको, अ, कह सकते हैं ट्रोकोफोर लार्वा है, उसके बारे में अच्छी तरीके से आपको पढ़ लेना है। तो नेरिस जब बच्चा होता है नेरिस का, तो वो लार्वा के तैयार होता है, तो ट्रोकोफोर लार्वा उसमें कहा जाता है, तो वो चीज़ आपको देखना है। उसके बाद में आता है प्रॉन। प्रॉन को हम झींगा मछली कहते हैं, मैंने ऊपर बताया था। तो जो झींगा होता है उसका आपको हिस्टेट प्लेट के बारे में देख लेना है। तो हिस्टेट प्लेट क्या होती है, साथ ही साथ बुकलंग उसका कैसा होता है, बुकलंग भी आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बनता है गैलोचियम, देखिए गैलो, गैलोचिडियम लार्वा। तो गैलोचिडियम जो लार्वा होता है, गैलोचिडियम लार्वा कह सकते हैं इसे, और ये घोंगा का लार्वा होता है। किसका होता है? घोंगा का। जब घोंगा पायला जिसे कहते हैं, ठीक है, ग्लोचिडियम लार्वा। अब इसको भी आप देख लेना ये लार्वा कैसे तैयार होता है, वही जीवन चक्र के बारे में। साथ ही साथ आपको देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है बेजोनस का अंग। तो बेजोनस अंग क्या होता है, 2021 में आने वाला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, बहुत ही ज्यादा 2021 में आने वाले हैं, सारे क्वेश्चन याद करके जाना है। अब देखिए घोंगा का हृदय कैसे होता है, हृदय हार्ट के बारे में, और उसका जो कह सकते हैं जो कवच, कवच जो घोंगा का होता है, कह सकते हैं जो शैल होती है, कवच होता है बना हुआ, ऊपर का जो उसके अंदर घोंगा बैठा होता है, पायला बैठा होता है, उसके बारे में आपको देख लेना है कैसा बना होता है, किस चीज का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सितारा मछली। तो सितारा मछली का एक एक लार्वा होगा, लार्वा सबका होता है, नेरिस का भी लार्वा होता है, छोटा जो बच्चा होता है, झींगा मछली का भी होता है, पायला का भी होता है। अब आ गई सितारा मछली, जिसे हम पाइवेनी, पाइवेनेरिया लार्वा कह सकते हैं। तो पाइवेनेरिया जो लार्वा होता है वो उस पर आपको टिप्पणी लिखनी है, वो कैसे विकास होता है, वो क्या करता है, कैसे खाना भोजन करता है, जो भी। और इसमें ही एक आता है स्टोन कैनाल, इस मोस्ट इंपोर्टेंट, इसको कहूंगा मैं एग्जाम 2021 के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। स्टोन कैनाल क्या होती है, आप इतना क्वेश्चन को पढ़ेंगे और फिर मुझे जो आप क्या करेंगे, पीडीएफ को बनाकर, ठीक है ना, पीडीएफ को बनाकर मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करेंगे, जिसका seven zero three seven three two seven eight और थ्री एट, ठीक है ना, seven zero three seven three two seven eight three eight. आप इस पर पीडीएफ को बनाकर जो भी आपको पेपर होगा उसको मुझे सेंड करेंगे, ताकि मैं उसे एक्सप्लेन कर सकूं और आपको बता सकूं कितने क्वेश्चन मैंने बताए वो सारे आए। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।